आप देख रहे हैं mysterious Channel. अमेज़न का जंगल दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल है। इस जंगल के पीछे छिपे रहस्यों की खोज वैज्ञानिकों द्वारा सालों से की जा रही है। ये जंगल इतना बड़ा है कि आज तक इसे पूरी तरह किसी ने भी नहीं देखा है और ना ही कभी इसके पीछे छिपे रहस्यों से पर्दा उठ पाया है। अमेज़न के जंगल में ऐसे कई रहस्य हैं जिनके बारे में खोजकर्ता आज भी पता लगाने की कोशिश में हैं। आज की इस वीडियो में हम उन्हीं 5 रहस्यों के बारे में बात करेंगे जो इस जंगल में छिपे हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक mysterious Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। The giant snake. Amazon का जंगल इतना बड़ा है कि यहाँ कई प्रकार के सांप मिल जाएंगे। कुछ बहुत छोटे हो सकते हैं, पर ऐसा माना जाता है कि इस रहस्यमय जंगल में दुनिया के सबसे बड़े और विशाल सांप पाए जाते हैं, जिनमें से एक है 60 फुट लंबा एनाकोंडा। वैज्ञानिकों के मुताबिक औसतन एनाकोंडा तकरीबन 30 फुट का होता है, लेकिन अमेज़न के जंगल में 60 से 70 फुट लंबे एनाकोंडा को देखे जाने का दावा किया है। अमेरिकी खोजकर्ता हैरिसन फॉसेट, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी इसी जंगल में खोज करते हुए बिता दी, बताते हैं कि उन्होंने 60 फुट लंबा एनाकोंडा देखा भी है और उसे गोली भी मारी है। पर वैज्ञानिकों के हिसाब से इस जंगल का सबसे विशाल सांप टाइटनोबोआ, जो आज से तकरीबन 60 मिलियन यानी कि 6 करोड़ साल पहले विलुप्त हो गया था, आज भी इस जंगल में पाया जाता है। टाइटनोबोआ सांप का वजन 1000 किलो से भी ज्यादा हुआ करता था और वो तकरीबन 40 से 45 फुट लंबा भी था। Aliens connection. अब ये तो जाहिर सी बात है कि धरती पर अगर कोई रहस्यमय जगह होगी तो उसे एलियन से जोड़कर जरूर देखा जाएगा। ऐसा ही कुछ अमेज़न के जंगल के साथ भी जोड़कर देखा जा रहा है। हुआ यूं कि साल 2011 में कुछ ब्रिटिश टूरिस्ट इस जंगल में घूमने आए। यहाँ उन्होंने एक कबीले में कुछ बच्चों की तस्वीर निकाली जो उस वक्त तो बिल्कुल भी असाधारण नहीं लग रही थी, लेकिन जब इस तस्वीर को उन्होंने ध्यान से देखा तो उन्हें इस फोटो में खड़े बच्चों के पीछे कुछ असामान्य सी चीज दिखाई दी जो बिल्कुल एलियंस की तरह नजर आ रहे थे। ये पता करने के लिए कि कहीं इस फोटो के साथ कोई छेड़छाड़ तो नहीं की गई, इसे एक लैब में जांच के लिए भेजा गया। जांच के बाद इस तस्वीर को सही बताया गया और इस बात पर और भी ज्यादा यकीन हो गया कि इस जंगल में और एलियंस के बीच कुछ तो संबंध है। हालांकि यहाँ के निवासियों का कहना है कि उन्होंने यहाँ यूएफओ को उड़ते हुए देखा है। इस बात पर इसलिए भी विश्वास किया जा सकता है क्योंकि साल 2016 में एक अमेरिकी शख्स ने गूगल मैप की मदद से इस जंगल के बीचों बीच यूएफओ जैसी किसी चीज की फोटो ली थी। ये फोटो जंगल के उस हिस्से की थी जहां इंसान का पहुंचना बेहद मुश्किल है।
मारी कॉक्सी। मारी कॉक्सी अमेज़न के जंगल के अनसुलझे रहस्यों में से एक है। मारी कॉक्सी 12 फुट लंबा और बेहद विशाल आदमखोर जानवर है। ये एक ऐसा दैत्य माना जाता है जो तीर मारकर अपने दुश्मनों का शिकार करता है। हैरिसन फॉसेट ने अपनी किताब लॉस्ट ट्रायल्स लॉस्ट सिटीज में बताया कि जब उनकी टीम का सामना इस भयानक दैत्य से हुआ तो उसने फॉसेट और बाकी लोगों पर तीर चलाकर हमला किया। वो इतना भयानक था कि उन सभी को अपनी जान बचाकर वहां से निकलना पड़ा। हैरिसन फॉसेट बताते हैं कि वो खुशकिस्मत थे जो मारी कॉक्सी के हाथ नहीं लगे, क्योंकि वो इतना ताकतवर और खूंखार था कि उसके चंगुल से निकल पाना असंभव था। हालांकि हमने ऐसे दैत्य का जिक्र सिर्फ किस्से कहानियों में सुना है, मगर आज भी वैज्ञानिक द्वारा इस दैत्य की खोज जारी है। मिस्टीरियस ट्रीज। पेड़ों से हमें जिंदगी मिलती है, ये तो आपने सुना होगा, लेकिन क्या हो अगर यही पेड़ हमारी जिंदगी लेना शुरू कर दे। सुनने में तो जरूर अजीब लगा होगा, पर ये सच्चाई है कि यहाँ के पेड़ अपना पेट भरने के लिए इंसानों को अपना शिकार बनाते हैं। अक्सर जो लोग इस जंगल में खो जाते हैं और फिर कभी वापस लौटकर नहीं आते, तो ये मान लिया जाता है कि शायद वो इन खूंखार पेड़ों का भोजन बन गए होंगे। जिन लोगों को खोजी दलों की वजह से बचा लिया जाता है, वो बताते हैं कि यहाँ इंसानों की कुछ ऐसी भी प्रजातियां हैं जो इस जंगल में बहुत अंदर रहते हैं और बाहरी दुनिया से जिनका कोई नाता नहीं है। यही लोग जब किसी भटके हुए इंसान को देखते हैं तो वो उसे पकड़ के इस पेड़ को खिलाकर उसकी बलि चढ़ा देते हैं। यहाँ तक कि कई मछुआरों का ये भी कहना है कि उन्होंने अपनी आंखों से उन भयानक पेड़ों को इंसानों का शिकार करते हुए देखा है। The city of Z. The city of Z Amazon के जंगल का अब तक का सबसे बड़ा रहस्य है। इस रहस्य की शुरुआत रियो के एक लाइब्रेरी से हुई थी, जहां हैरिसन फॉसेट को एक किताब में इस शहर के होने के सबूत मिले थे। उनकी उत्सुकता तब और भी ज्यादा बढ़ गई जब उन्हें पता चला कि ये सिटी बेहद आधुनिक है और यहाँ के घर सोने और चांदी के बने हुए हैं। ये बात पता चलते ही हैरिसन फॉसेट अपनी टीम और पूरी तैयारी के साथ इस जंगल के सफर में निकल पड़े। उन्होंने अपना काफी समय इस जंगल में उस सिटी को खोजने में लगा दिया, जहां उन्हें कई रहस्यों का पता भी चला। फॉसेट जैसे जैसे इस जंगल की गहराई में जाते गए, उन्हें सिटी ऑफ जी के सबूत मिलते गए। एक दिन उन्होंने किसी तरह अपनी पत्नी तक एक पत्र पहुंचाया जिसमें लिखा था कि वो उस सिटी के बेहद करीब हैं और जल्द ही उसे ढूंढ लेंगे। ये आखिरी बार था जब उनकी कोई खबर मिली हो, क्योंकि उसके बाद वो कहाँ गायब हो गए किसी को नहीं पता।
ऐसा माना जाने लगा कि शायद उन्होंने इस शहर का पता लगा लिया होगा और वहीं रुकने का मन भी बना लिया होगा, या फिर वो किसी भयानक जानवर का शिकार बन गए होंगे। ये गुत्थी तब और भी ज्यादा उलझ गई जब उन्हें ढूंढने के लिए 200 लोगों का बड़ा दल भेजा गया, लेकिन उस दल में से एक भी इंसान वापस लौटकर नहीं आया। हैरिसन फॉसेट, उनकी टीम और वो सभी 200 लोग आखिर कहाँ गायब हो गए, ये अभी तक एक रहस्य बना हुआ है। न जाने ऐसे कितने ही रहस्य हैं जो ये विशाल जंगल अपने अंदर समाये हुए हैं। उम्मीद करते हैं कि जल्द उन सभी रहस्यों पर से पर्दा जरूर उठेगा। आपको हमारी आज की ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मुलाकात होगी एक नए रहस्य, एक नई गुत्थी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया।